तो आप ने जैसा की थमनेल में देखा अगर आप भी अपना ऐसे लोगों बनाना चाहते हैं तो कई वाइस क्या करना होगा पिक्सलेप आप लियूंत करना होगा उसके बाद मैं पीक्सलेप जो-जो इस्टेप फालो div करना होगा आपको साथ में follow करते रहना है और आप भी अपना logo इसी प्रकार से बना सकते हैं और guys आप लोगों को बता दूँ इस लोगों को बनाने के लिए आप लोगों को pixel lab में जितने भी tools हैं वो सब tools आप लोगों को follow करना होगा उशी की मदर से हम लोग आपना जो है logo बनाने वाले हैं तो चलिए guys बिना देरी के मैं video को start करता हूँ यह रहा guys मेरा pixel lab और pixel lab पे चलने के बाद में आपको यह new text दिख रहा है आपको यहाँ से इसको delete कर देना है और delete करने के बाद में guys आप लोगों को ए वाले option पे click करना है और A वाले option पे click करने के बाद में guys आपको text वाले option पे जाना है और यहाँ पे दो बार click करने के बाद में आप लोगों को जिर जिर name से आप लोगों को logo बनाना है वो name यहाँ पे उस name का later यहाँ पे लिख लेना है और लिखने के बाद में guys आप लोगों को यहां से done कर लेना है और done कर लेने के बाद में guys इसको आप लोगों को थोड़ा सा बड़ा कर लेना है बढ़ा आप लोगों को इतना बड़ा कर लेना है उसके बाद में guys हम लोगों को क्या करना है यहां पे इसको front इसका जो font है वो font हमको change करना है तो चलिए guys म मैं अज अपना जो मैंने गूगल से अपना फॉऽ्ट डाउनलोड किया है उसको यहां से लगा रहा हूँ ये R Z लिखा है जिस पे आप मैं इसको मैं ये विल लगा रहा हूं गैज मैं आप लिकन मैं description box में दे दूँगा आप लोग वहां से download करके और इसको भी use कर सकते हैं तो चलिए गाइस उसके बाद में ok कर देते हूं ok करने के बाद में कुछ आपके सामने ऐसा बनके आ रहा है आप लोग देख सकते हैं यहां पर यह कुछ हमारा कट गया है तो इसके लिए guys हम नीचे चलते हैं स्क्रॉल करके स्क्रॉल करने के बाद में यहां पर आप लोगों को एक पैडिंग वाला option दिख रहा होगा पैडिंग वाले option पर क्लिक करना है और थोड़ा सा इसको ऐसे बढ़ा लेना है बढ़ाने के बाद में यहां से इसको ok कर देना है और अब आप लोगों यहां से देख सकते हैं यह हमारा कुछ इस परकार से guys बनके आ गया है अब इसके ब बनाने के बाद में guys आप लोगों को यहां पर पहले वाले पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में इसका guys हमें color जो है वो change कर देना है इसका color guys हम change कर देंगे और change करने के बाद में चलिए guys इसका color जो है वो red color रग लेता हूं उसके बाद में यहां से इसको done कर देना है done करने के बाद में guys अब आपको जाना है दूसरे वाले जे पे और दूसरे वाले जे पे click करने के बाद में आपको दूसरा letter जो भी आप लोगों को यहाँ पे लिखना है आप लोग वहाँ से दूसरा letter लिख सकते हैं तो चलिए guys मैं यहाँ से दूसरा लेटर लिख देता हूँ और दूसरा लेटर लिखने के बाद में यहां से इसको डॉन कर देता हूँ अब डॉन करने के बाद में आपको गाइस कुछ इसको यहां पर ऐसे सेट कर लेना है और सेट करने के बाद में आप लोग यहां पर गाइस देख सकते ,पिरह सी sect ब्रीर إن 10 सब्रीद केडिना और किया दोश्री करने के लिए tehdas ,इसको यहां करने के बाद में का ऍटियं यहां डूने के बाद में का wa la , जो हमने दोनों को आप कर देना है ऊबлемों को करने की किलिक करना एक बार चाथन के merge कर देना है तो चलिए guys मैंने यहां से दोनों को merge कर दिया है merge करने के बाद मैं simple आपको यहां पे click कर देना है click करने के बाद मैं guys अब आप लोगों को यहां पे कुछ करना है यह आप लोगों को जो S वाला है यह आप लोगों को दिख रहा था इसका guys आप लोगों को थोड़ा सा color जो है इसका भी change कर लेना है तो चलिए guys मैं इसका color जो है वो change कर लेता हूँ change करने के बाद मैं इसका color जो है guys मैं black कर देता हूँ black करने के बाद मैं यहां से done कर देते हैं done करने के बाद मैं फिर उसी J वाले option पर जाते हैं और उसको उठा के guys हमको इसी के ऊपर set कर देना है तो चलिए guys हमने इसको इस पर set कर दिया है अब set करने के बाद मैं यहाँ से यहाँ से guys हम चलते हैं अपने यहाँ पर save wallet hexagonal पर है और यहां से आप लोगों को एक save जो है save को यहां से select कर लेना है तो चलिए guys मैंने यहां से एक save को यहां से select कर लिया है select करने के बाद में guys आप लोगों को कुछ save को ऐसे थोड़ा सा इतना बड़ा कर लेना है इतना बड़ा करने के बाद में guys आपको save का color जो है उसको black कर देन हैं done करने के बाद में guys अब आपको यहां से क्या करना है हमारा जो जे था और यह safe था इसको हमको दोनों को guys merge कर देना है तो चलिए guys हम यहां पे इसको दोनों को merge कर देते हैं तो guys यहां से हम जे वाले पिर और जे वाला जो है और हमारा ये सेफ वाला है जो दोनों पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में इनको यहां से merge कर देंगे, तो guys हम merge करने के बाद में, यहां से आप लोगों को नीचे से scroll करना है, scroll करने के बाद में Erase वाला option दिख रहा होगा, इसको आपको enable करना है, और enable करने के बाद में आपको नीचे pencil वाला will icon यहाँ पे दिखरा है, इस पिख आप लोगों को बाद में अब आप लोगों को डण करने के बाद में अब हम लोगों को यहां से इन लोगों को भी क्या कर लेना है दोनों को यहां से मर्ज कर देना है तो चलिए गाइस हमने यहां से इन दोनों को भी मर्ज कर दिया है मर्ज करने के बाद में फिर से चलते हैं और यहां से इसको enable करते हैं, enable करने के बाद में tolerance को 70 कर देते हैं और smooth को 1 कर देते हैं और उसके बाद में यहाँ से done कर देते हैं, अब done करने के बाद में next guys हम detect करने के बाद में guys स्पील हमको यहां पे जाना है यहां इस टॉर्क वाला आपको एक option दिखरा होगे इस पर जाना है इसको यहां से enable कर देना है enable करने के बाद में guys इसको आपको one पर लाने के बाद में guys यहां से आप लोगों को done कर देना है अब done करने के बाद में हमको यह यहां से इसको select कर लेना है अब यह वाले को select करके guys इसका ह जो हमको गाइस ब्लेक कर देना है तो चलिए गाइस यहां से हम इस कलर को भी ब्लेक कर देते हैं आप लोग देख सकते हैं यहां से हमने इसका कलर भी गाइस ब्लेक कर दिया है अब ब्लेक करने के बाद में गाईज हमको दोनों को मर्ज कर देना है तो चलिए गाईज हम दोनों पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं इस पर और क्लिक करने के बाद में यहाँ से गाईज हम दोनों को मर्ज कर देते हैं अब आई ये guys दोनों हो गए है merge, अब merge होने के बाद में guys, आप लोगों को यहाँ पर जाना है, यहाँ पर erase वाले option पर फिर से जाना है, और erase वाले option पर जाने के बाद में इसको enable करना है, enable करने के बाद में इसको आपको 70 कर लेना है, और आप लोगों को इसको smooth को 1 कर लेना ह उसके बाद में guys इतना करने के बाद में आपको यहां से done कर देना है अब guys यह इतना कुछ हो गया है उसके बाद में guys अब हमें क्या करना है अब हमको यहां पर इसमें लगाना है crown लगाना है तो guys crown लगाने के लिए हम चलते हैं अपने image वाले option में तो चलते हैं दिन उसके बाद में यहाँ पर select करते हैं यह वाले option पर उसके बाद from gallery में और gallery में जाने के बाद में guys और gallery में जाने के बाद में guys हमको यहाँ से अपने जो इतना सा रखना के बाद में यहां से आप लोगों को ड़न कर देना है ड़न करने के बाद में गाइस आप लोगों को यहां से इसको कुछ ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूं तो गाईज मैंने यहां से कुछ इसको ऐसे सेलेक्ट कर लिया है अब इसको सेलेक्ट करने के बाद में गाईज अब यहां पे चलते हैं यहां इस पे किलिक करते हैं और लेयर वाले अप्शन पे किलिक करने के बाद में इसको भी गाईज हमको मर्ज करना है तो चलिए guys हम इसको भी merge कर देते हैं यहां से दोनों box पर click करेंगे और यहां से दोनों को merge कर देंगे चलिए guys आफ दोनों merge हो गए हैं उसके बाद में guys हमको यहां सेरा अव आमको wings लगाने हैं तो wings लगाने के लिए guys simple चलते हैं अपने plus level icon पर उसके बाद मैं from gallery और gallery से आप लोगों को wings भी यहां से लगा लेना है तो चलिए guys मैं wings वाले पर click कर लेता हूं और click करने के बाद मैं guys इसको आपको half आप करके अपने wings जो है वो लगाने है guys तो चलिए guys मैंने इसको आदा को select कर लिया है और select करने के बाद मैं guys को इसको यहां पर इस परकार से select करना है इसको guys अच्छे से select करने के लिए आपको यहां पर उपर वाले पर इस पर click करना होगा और click करने के बाद में आपको wings को यहां पर आपको यहां से इस पर जाना होगा और इस यहां पर आप लोगों को इस वाली लाइन को सेट करने के बाद में चलिए गाइस मैंने इस लाइन को अच्छे से सेट कर लिया है अब सेट करने के बाद में गाइस अब आप लोगों को नीचे वाली लाइन जो है उसको भी यहाँ पर अच्छे से सेट कर लेना है तो चलिए गाइस मैंने इस वाली लाइन को भी यहाँ पर सेट कर लिया सेट करने के बाद में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है अब हमको यहां पे एक crop all option दिखे रहा है crop all option पे जाएंगे और यहां से हम दूसरे side की image जो है उसको यहां पे दूसरे side ओला wings को यहां से correct कर लेंगे अब guys इसको यहां से select करने के बार में दूसरे वाले विंग को select करने के बाद में guys अब इसको यहां से हमको यहां पर लगा देना है तो चलिए guys हम यहां से इसको लगा देते हैं तो हमने guys इसको भी यहां से select कर लिया है दूसरे विंग को select करने के बाद में फिर से आपने वही back चलते हैं और back चलने के बाद में guys अब layer वाले option पे click करते हैं और click करने के बाद में हमको guys सभी को आपस में कर देना है merge तो चलिए हमने guys सभी को आपस में हमको merge करना है हमने इसको यहां से सभी को तीनों को merge कर दिया है merge करने के बाद में अब guys चलते हैं यहां से back और back चलने के बाद में गॉइस अब आप लोगों को Wings लगाने के बाद में दन हमको क्या करना है जे वाले को Select करने के बाद में गईस ये हमको back side में दिखे रहा है तो guys two front कर देना है इसको यहाँ पर two front करने के बाद में कुछ इस type से आपका हो जाएगा इसके बाद में guys इसको merge कर देना है अब guys आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यह हो गया है आप लोगों का merge तो guys अब यहाँ पर आप लोगों को कुछ इतना बनकर तयार हो गया है अब इतना तयार होने के बाद में guys अब आप लोगों को यहाँ से merge करने के बाद में एक काम और यहाँ पर करना है आप लोगों को जाना है नीचे scroll करना है थोड़ा सा erase वाले option पर जाना है और इसके बाद में यहां से आप लोगों को done कर देना इसको भी है अब इतना करने के बाद में guys अब हमको क्या करना है इसको हमको PNG form में save करना है guys तो हम इसको PNG form में save करेंगे तो सबसे पहले guys हम PNG form यहां से इस पर click करेंगे और click करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है transparent तो यहाँ पर आप लोगों को click करना है click करने के बाद में guys यहाँ पर आप लोगों को simple इस वाले option पर click करना है और click करने के बाद में save as image का option दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे default वाले पे click करना है और ultra से इसको यहाँ पे guys आप लोगों को shape कर लेना है save to gallery करके यहाँ से आप लोगों का यह save हो जाएगा save हो गया है guys उसके बाद में हम जाएंगे यह आप लोगों को यहाँ पे 3 circle दिख रहे हैं new text को यहाँ से delete कर देना है delete करने के बाद में आपको guys आपने जो बनाया था logo उसको यहाँ पे अब लाना है तो guys हम simple चलते है अपने plus वाले will icon पे और from gallery में चलते हैं gallery में जाने के बाद में guys आप लोगों को यहाँ पिक्सलेम में जाना है और वहाँ से आपने जो डाउनलोड किया था गाईज वो यहाँ पर ले आना है तो चलिए गाईज मैंने जो यहाँ पर PNG में डाउनलोड किया था उसको यहाँ पर हमको ले आना है गाईज तो guys हमने जो download किया था उसको हम यहाँ पर लेकर आ गया है और यहाँ से इसको okay कर देते हूं okay करने के बाद में guys आपको इस परकार से कुछ इसको यहाँ पर select कर लेना है अब guys यहाँ पर select करने के बाद में आप लोगों को क्या करना है गाइस यहाँ पे आप लोगों को यह लोगो लाने के बाद में अब आप देन इसके बाद में गाइस हमको इसमें अब सिल्वर टेक्सर लगाना है तो सिल्वर टेक्सर लगाने के लिए गाइस हमको चलना होगा अपने टेक्सर वाले अप्शन पे यह रहा गाइस टेक्सर वा और इनेवल करने के बाद में आप लोगों को इसको जो है अपने हिसाब से इसको set कर लीना है तो चलिए guys मैंने इसको इस type से climate कर लिया है और set करने के बाद में यहां से guys आप लोगों को done कर देना है अब डन करने के बाद में, नीचे हम लोगों को 3D वाला एक save दिख रहा है, 3D वाले पे जाएंगे, और 3D वाले को enable करने के बाद में, आप लोगों को यहाँ पे, जो depth दिख रही हैं, इसको आप लोगों को 5 तक कर देना है, और 5 रखने के बाद में, उसके बाद में guys आप लोगों को यहां से done कर देना है then guys इतना करने के बाद में आप लोगों को shadow वाले option पर जाना है और shadow वाले option पर जाने के बाद में आप लोगों को यहां पर दिख रहा है 25, 7, 5 आप लोगों को इतना इतना कर लेना है से डो वाले अप्शन को उसके बाद में यहां से ड़न कर देना है और ड़न करने के बाद में गाइस तो चलिए guys मैं अपनी from gallery में यहां से चलता हूँ और from gallery में चलने के बाद में guys यहां से हम लोगों को अपना background जो है वो choose करना है अब guys आप लोगों को कौन सा background लगाना है यह आप लोग guys जो है आप लोग समझ सकते हैं यहां पर तो चलिए guys जो हमें background अच्छा लग रहा है उसको हम यहां पर select कर लेंगे चलिए guys सबसे पहले इस वाले background को लगा के देखते हैं तो यह वाला guys कुछ background ऐसा दिख रहा है तो guys यहां पर यह background नहीं काम करेगा उसके बाद में हमें देन दूसरा वाला guys चेक कर लेना है दूसरा वाला guys हमें background यहां से चेक करना है फिर से चलते हैं from gallery में और यहां से हम guys यह वाला background चूज करते हैं इसको select करते हैं आप लोग यहां से देख सकते हैं कुछ इस पर ये वाला ऐसा लग रहा है गाईस उसके बाद में आप लोग जितने भी बैक ग्राउंड सभी आप लोग चेक कर सकते हैं जिस भी बैक ग्राउंड पर आप लोगों को अच्छा लग रहा हो वो बैक ग्राउंड आप लोग वहां से लगा सकते हैं गाईस इस वाले बैक अब आप लोगों को यहां से डं करदेना है यहां पर वह से अपनी गैल्यली नहीं장님 है से मचाम geez click है बढूबली यहां से लिट्वतिव वे वाले पर कलिक करें व्लाद है माल्टा करने के बाद में आप लोगों को sees आप अपने चैनल का लोगो या ब्रैंड बना सकते हैं असानी से तो उमीद है आप लोग ये पूरी जानकरी अच्छे से समझ गए होंगे और अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बाव विजिट कर रहे हैं तो चैनल को मेरे सस्क्राइब कर लेना और अगर वीडियो आप ल